नमस्कार साथियों, आपके अपने YouTube channel Hindipedia में एक बार फिर से आप सभी का अभिनंदन। आइए एक नई प्रश्नोत्तरी के साथ आगे बढ़ते हैं। आज की प्रश्नोत्तरी का विषय है आधुनिक काल की महत्वपूर्ण रचनाएं और उनकी विधाएं। आधुनिक काल की जो रचनाएं हैं जो परीक्षाओं में पूछी जाती हैं, उन्हीं रचनाओं से आज की प्रश्नोत्तरी है। तो चलिए प्रश्नोत्तरी के पहले प्रश्न पर चलते हैं। आज का पहला प्रश्न है, मैथिली शरण गुप्त कृत भारत भारती है। अब भारत भारती किस विधा में है, यहाँ ये कहने का तात्पर्य है। भारत भारती है उपन्यास, नाटक, काव्य, रेखा चित्र। तो अब मैथिली शरण गुप्त से यह रचना जो भारत भारती है, यह किस तरह की विधा है, गद्य साहित्य की कौन सी विधा है, इसके बारे में बताना है। तो आप सभी को इसको बताना है। सबसे पहला प्रश्न यही है कि यह किस विधा में है भारत भारती। तो भारत भारती क्या है? काव्य है, उपन्यास नहीं है, नाटक नहीं है, रेखा चित्र नहीं है, क्या है? काव्य है। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा काव्य, आपका सही विकल्प सही हो जाएगा। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, महावीर प्रसाद द्विवेदी कृत रसज्ञ रंजन है। अब रसज्ञ रंजन की विधा क्या हो सकती है? उपन्यास, कहानी, निबंध, नाटक। तो रसज्ञ रंजन उपन्यास नहीं है, कहानी नहीं है, नाटक नहीं है, तो है क्या? रसज्ञ रंजन निबंध है, जिसको महावीर प्रसाद द्विवेदी ने लिखा है। महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने लिखा है रसज्ञ रंजन निबंध है। तो आपका सी विकल्प सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निरालाकृत बिल्लेसुर बकरिहा, बिल्लेसुर बकरिहा की विधा क्या है? संस्मरण है, यात्रा वृत्तांत है, रिपोर्ताज है, रेखा चित्र है। तो यहाँ पर बिल्लेसुर बकरिहा की बात की जा रही है, वह किस विधा में है? तो संस्मरण नहीं है, यात्रा वृत्तांत नहीं है, रिपोर्ताज भी नहीं है, तो क्या है? क्या है यह? रेखा चित्र है। बिल्लेसुर बकरिहा निरालाकृत रेखा चित्र रचना है, रेखा चित्र विधा में लिखी गई है। तो आपका डी विकल्प सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, शमशेर बहादुर कृत प्लाट का मोर्चा, प्लाट का मोर्चा है। अब प्लाट का मोर्चा जो है शमशेर बहादुर कृत यह रचना है, संस्मरण है, रेखा चित्र है, यात्रा वृत्तांत है, रिपोर्ताज है। तो प्लाट का मोर्चा जो है, यह मोर्चा लिखा गया, यहाँ मोची दिख रहा है, इसको मोर्चा बनाना है, प्लाट का मोर्चा, तो इसको प्लाट का मोर्चा लिखना है, मोर्चा।
इस तरह से तो मोर्चा लिखना है। तो यहाँ पर क्या है, यह संस्मरण है, रेखा चित्र है, यात्रा वृत्तांत है, रिपोर्ताज है। तो शमशेर बहादुर कृत प्लाट का मोर्चा एक तरह का रिपोर्ताज है। अब शमशेर बहादुर सिंह को कवियों का कवि भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कवियों का कवि, कवियों का कवि। शमशेर बहादुर सिंह को कवियों का कवि कहा जाता है। यह भी याद रखना है, यह प्रश्न बहुत बार पूछा जाता है। तो यहाँ पर आपका सही विकल्प जो हो रहा है रिपोर्ताज है। रिपोर्ताज रचना है, प्लाट का मोर्चा रिपोर्ताज है। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है यशपाल कृत सिंहावलोकन है। अब सिंहावलोकन की बात की जा रही है। सिंहावलोकन क्या है? कहानी है, आत्मकथा है, जीवनी रचना है या उपन्यास है। तो यह रचना जो है सिंहावलोकन आत्मकथा है, जिसके रचनाकार यशपाल हैं। आत्मकथा है जिसके रचनाकार जो है यशपाल जी हैं। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है दिनकर कृत अर्धनारीश्वर है। अब अर्धनारीश्वर की बात की जा रही है कि दिनकर की अर्धनारीश्वर रचना क्या है? निबंध है, उपन्यास है, नाटक है, कहानी है। तो आप सभी को बताना चाहेंगे कि इसमें से जो चार विधाएं दी गई हैं यह गद्य की विधाएं हैं। अब पूछा गया है कि अर्धनारीश्वर, अर्धनारीश्वर किस तरह की रचना है? तो अर्धनारीश्वर निबंध रचना है। आपका ए विकल्प सही हो जाएगा। अर्धनारीश्वर निबंध रचना है, दिनकर ने लिखा है, रामधारी सिंह दिनकर ने लिखा है। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है विष्णु प्रभाकर कृत अर्धनारीश्वर है। उपन्यास, निबंध, कविता, एकांकी। तो उपन्यास, निबंध, कविता, एकांकी, अर्धनारीश्वर। अब यहाँ रामधारी सिंह दिनकर का था, रामधारी सिंह दिनकर का अर्धनारीश्वर जो था वह निबंध रचना है। इसी तरह से विष्णु प्रभाकर कृत अर्धनारीश्वर जो है वह उपन्यास है। यह दोनों एक ही रचनाएं हैं, एक जैसी हैं। अब इनके विधाएं अलग हैं, रचनाकार अलग हैं, इसलिए परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो दिनकर कृत अर्धनारीश्वर क्या है? दिनकर कृत अर्धनारीश्वर निबंध रचना है। दिनकर कृत अर्धनारीश्वर निबंध रचना है। और विष्णु प्रभाकर कृत अर्धनारीश्वर उपन्यास रचना है। तो इसको याद करने का तरीका ढूंढना है ताकि याद रहे। उपन्यास आपका ए विकल्प सही हो जाएगा, उपन्यास है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, हजारी प्रसाद द्विवेदी कृत कबीर है। कबीर रचना, हजारी प्रसाद द्विवेदी की जो कबीर रचना है उसकी विधा क्या है? कविता है, आलोचना है, निबंध है, एकांकी है। तो कबीर जो है यह आलोचना रचना है। कबीर हजारी प्रसाद कृत आलोचना रचना है। इस तरह से आपका बी विकल्प सही हो जाएगा, बी विकल्प। अगले प्रश्न पर चलते हैं। रामकुमार वर्मा कृत एकलव्य है, आलोचना, कविता, उपन्यास, रेखाचित्र। रामकुमार वर्मा कृत एकलव्य, अब एकलव्य रचना की बात की जा रही, रामकुमार वर्मा की रचना है। यह क्या है? आलोचना है, कविता है, उपन्यास है, रेखाचित्र है। तो यह रचना जो है क्या है, आपको ध्यान से बताना है। यह कविता है। रामकुमार वर्मा कृत एकलव्य एक कविता है। एकलव्य क्या है? एक कविता है। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निराला कृत सांध्य काकली है। अब सांध्य काकली की बात की जा रही है। सांध्य काकली इनकी अंतिम रचना है, निराला की अंतिम रचना सांध्य काकली है। और सांध्य काकली काव्य है, संस्मरण है, रेखा चित्र है, यात्रा वृत्तांत है। तो सांध्य काकली काव्य रचना है। ए विकल्प आपका सही हो जाएगा, काव्य रचना है सांध्य काकली। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, धर्मवीर भारती, धर्मवीर भारती कृत अंधा युग है। धर्मवीर भारती कृत अंधा युग क्या है? गीत नाटक है, आलोचना है, निबंध है, कविता है। तो धर्मवीर कृत अंधा युग जो है यह गीत नाटक है। इसे गीत नाट्य भी कह सकते हैं, गीत नाट्य, गीत नाट्य। तो अंधायुग गीत नाटक रचना है, ए विकल्प सही हो जाएगा। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, दुष्यंत कुमार कृत एक कंठ बिस्पाई है। एक कंठ बिस्पाई, अब एक कंठ बिस्पाई की बात की जा रही है, इसकी विधा बतानी है। एक कंठ बिस्पाई क्या है? उपन्यास है, एकांकी है, गीत नाट्य है, कहानी है। तो यह भी गीत नाटक रचना है, गीत नाट्य कह सकते हैं इसको। सी विकल्प आपका सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, सुरेंद्र वर्मा कृत द्रौपदी है। अब द्रौपदी रचना है, उपन्यास, नाटक, कहानी, आलोचना। सुरेंद्र वर्मा कृत द्रौपदी जो है वह नाटक रचना है, तो इसको बी विकल्प सही कर सकते हैं, नाटक रचना है, बी विकल्प सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, सुरेंद्र वर्मा कृत मुझे चाँद चाहिए है।
यह कई बार परीक्षाओं में पूछी गई रचना है, मुझे चाँद चाहिए। तो इस तरह से आप इसको ध्यान से देखेंगे तो उपन्यास है, निबंध है, नाटक है, आलोचना है। तो मुझे चाँद चाहिए, सुरेंद्र वर्मा ने कहा मुझे क्या चाहिए? मुझे चाँद चाहिए। चाँद उपन्यास है। इस तरह से आपका ए विकल्प सही हो जाएगा। सुरेंद्र वर्मा को क्या चाहिए? चाँद चाहिए, सुरेंद्र। इस तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, विष्णु प्रभाकर कृत धरती अब भी घूम रही है की विधा है। विष्णु प्रभाकर की रचना यह दूसरी है। वहां विष्णु प्रभाकर की रचना अर्धनारीश्वर थी जो उपन्यास था। यहाँ धरती अब भी घूम रही है, इसकी विधा बतानी है। कहानी है, उपन्यास है, निबंध है, नाटक है। तो यहाँ पर आप ध्यान से देखें, चार विधाएं दी गई हैं। इन चार विधाओं में विष्णु प्रभाकर की धरती अब भी घूम रही है कौन सी विधा में लिखी गई है? तो यह कहानी विधा में लिखी गई है। धरती अब भी घूम रही के रचनाकार विष्णु प्रभाकर, इसकी विधा कहानी। आपका ए विकल्प सही हो जाएगा, ए विकल्प सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, मधुकर सिंह कृत लहू पुकारे हैं। मधुकर सिंह कृत लहू पुकारे, लहू पुकारे की विधा क्या है? रिपोर्ताज, नाटक, कहानी, रिपोर्ताज। रिपोर्ताज, नाटक, कहानी, रेखा चित्र। इस तरह से लहू पुकारे। अब लहू पुकारे की बात की जा रही है। मधुकर सिंह कृत लहू पुकारे की विधा है कहानी, तो आपका सी विकल्प सही हो जाएगा। कहानी, लहू पुकारे कहानी विधा में लिखी गई रचना है जिसके रचनाकार मधुकर सिंह जी हैं। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, हजारी प्रसाद द्विवेदी कृत बाणभट्ट की आत्मकथा है। बाणभट्ट की आत्मकथा की बात की जा रही है। बाणभट्ट की आत्मकथा क्या है? कहानी है, निबंध है, आत्मकथा है, उपन्यास है। तो बाणभट्ट की आत्मकथा जो हजारी प्रसाद द्विवेदी ने लिखा है यह उपन्यास विधा में लिखा है। आपका डी विकल्प सही हो जाएगा, उपन्यास है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, अज्ञेयकृत अपने अपने अजनबी, अज्ञेयकृत अपने अपने अजनबी हैं संस्मरण, निबंध, उपन्यास, समालोचना। अपने अपने अजनबी अज्ञेय ने लिखा है। अज्ञेयकृत अपने अपने अजनबी संस्मरण है, निबंध है, उपन्यास है, समालोचना है। तो जल्दी से बताएं, यह अपने अपने अजनबी उपन्यास रचना है। तो आपका सी विकल्प सही हो जाएगा।
अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, डॉक्टर देवराजकृत अजय की डायरी है, पत्र साहित्य, संस्मरण, डायरी, उपन्यास। अब देवराज, डॉक्टर देवराज कृत है, पत्र साहित्य है, संस्मरण है, डायरी है, उपन्यास है। तो अजय की डायरी, अजय की डायरी उपन्यास रचना है। यह कई बार परीक्षाओं में पूछी गई, इसलिए कि इसमें डायरी लिखा हुआ है और सब डायरी विकल्प सही करते हैं, जबकि यह उपन्यास रचना है। इस तरह से यहाँ डी विकल्प सही हो जाएगा, डी विकल्प सही हो जाएगा। आप इसको डी विकल्प बना लेंगे, यहाँ सी लिखा गया है, डी विकल्प सही हो जाएगा। उपन्यास रचना है तो देवराजकृत अजय की डायरी उपन्यास रचना है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, नरेश मेहता कृत समय देवता है। नरेश मेहता कृत समय देवता किस विधा में लिखी गई रचना है? उपन्यास, कविता, संस्मरण, यात्रा वृत्तांत। तो यहाँ पर सही विकल्प आपका है कविता है। समय देवता एक कविता है। इस तरह से आपका बी विकल्प सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं कुछ और प्रश्नों के साथ। किस दशक के पश्चात की कविताओं को नई कविता की संज्ञा दी गई है? किस दशक के पश्चात की कविताओं को नई कविता की संज्ञा दी गई है? तो ए विकल्प आपका सही हो जाएगा, पचास दशक के बाद, पचास के दशक के बाद की कविताओं को नई कविता की संज्ञा दी गई है। नई कविता उन्नीस सौ चौवन, नई कविता उन्नीस सौ चौवन। इस तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, जो गहन भाव सीधी भाषा सीधे छंद में चाहता है वह धोखेबाज है, किसकी पंक्ति है? जो गहन भाव सीधी भाषा सीधे छंद में चाहता है वह धोखेबाज है, किसकी पंक्ति है? अज्ञेय की, रामविलास शर्मा की, दिनकर की, निराला की। तो यहाँ पर क्या होगा? जो गहन भाव सीधे छंद सीधी भाषा में चाहता हुआ धोखेबाज है, किसकी पंक्ति है? निराला की पंक्ति है। आपका डी विकल्प सही हो जाएगा। यह पंक्ति किसकी है? निराला की पंक्ति है। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न, हम दीवानों की क्या हस्ती है, आज यहाँ कल वहां चले, किसकी पंक्तियां हैं? बच्चन सिंह की, हरिवंश राय बच्चन, बच्चन सिंह नहीं हरिवंश राय बच्चन, रामविलास शर्मा, भगवती चरण वर्मा, राम कुमार वर्मा। तो यहाँ पर ध्यान से देखें तो आपको पता चल जाएगा कि हम दीवानों की क्या हस्ती भगवती चरण वर्मा की पंक्तियां हैं। यह किसकी पंक्तियां हैं? भगवती चरण वर्मा। आपका सी विकल्प सही हो जाएगा। भगवती चरण वर्मा की यह काव्य पंक्तियां हैं। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, शक्ति के विद्युत कण जो व्यस्त, विकल बिखरे हैं हो निरुपाय, समन्वय उसका करे समस्त, विजयनी मानवता हो जाए। तो इस तरह से किस काव्य की पंक्तियां हैं? साकेत की, कामायनी की, युगधारा की, उर्मिला की। तो यहाँ पर चार काव्य दिए गए हैं। इन चार काव्यों में से किस काव्य की यह पंक्तियां हैं? तो यह पंक्तियां कामायनी से ली गई हैं कि शक्ति के विद्युत कण जो व्यस्त, विकल बिखरे हैं हो निरुपाय, समन्वय उसका करे समस्त, विजय इन्हीं मानवता हो जाए। इस तरह से यह कामायनी की पंक्तियां हैं। बी विकल्प आपका सही हो जाएगा। रचनाकार जयशंकर प्रसाद। रचनाकार कौन हो जाएंगे? जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद रचनाकार। तो इस तरह से छायावादी प्रकांड श्रेष्ठ कवि छायावाद के। इस तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, मुझे प्रोफेसरों के बीच में छायावाद सिद्ध करना पड़ेगा। मुझे प्रोफेसरों के बीच में छायावाद सिद्ध करना पड़ेगा, यह कथन किसका है? प्रसाद का, निराला का, मैथिली शरण गुप्त का, दिनकर का। अभी मुझे प्रोफेसरों के बीच में छायावाद सिद्ध करना पड़ेगा, यह कथन निराला जी का है। बी विकल्प आपका सही हो जाएगा, निराला जी का यह कथन है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, कोई ना खड़ी बोली लिखना आरंभ करे, अंदाज मीर का बेजाने बेपहचाने, किसकी पंक्तियां हैं? बच्चन, नरेंद्र, शकुंतला माथुर, रामेश्वर शुक्ल, अंचल। तो इस तरह से जो यहाँ है, कोई न खड़ी बोली लिखना आरंभ करे, अंदाज मीर का बेजाने बेपहचाने, किसकी पंक्तियां हैं? तो यह हरिवंश राय बच्चन की पंक्तियां हैं। ए विकल्प आपका सही हो जाएगा, हरिवंश राय बच्चन की पंक्तियां हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, उर्वशी प्रबंध काव्य के रचयिता हैं प्रसाद, पंत, दिनकर, महादेवी वर्मा। उर्वशी, उर्वशी जो है रचना है राम काव्य धारा का महाकाव्य है, रामाध्यात्म का महाकाव्य है, रामाध्यात्म। इस तरह से उर्वशी प्रबंध काव्य के रचयिता कौन है? तो दिनकर जी हैं। आपका सी विकल्प सही हो जाएगा, सी विकल्प। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, समर शेष है राष्ट्रीय कविता के रचयिता हैं। समर शेष है राष्ट्रीय कविता के रचयिता कौन है? तो ध्यान से आप देखें तो आपको पता चल जाएगा, समर शेष है दिनकर की कविता है, मैथिली शरण गुप्त नहीं है, माखनलाल चतुर्वेदी नहीं है, अज्ञेय नहीं है, यह दिनकर की कविता है। समर शेष है दिनकर की कविता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, क्या अमरों का लोक मिलेगा तेरी करुणा का उपहार, रहने दो हे देव, अरे यह मेरा मिटने का अधिकार।
किसकी काव्य पंक्तियां हैं, किसकी पंक्तियां हैं? महादेवी वर्मा की, पंत की, निराला की, प्रसाद की। क्या अमरों का लोक मिलेगा, क्या अमरों का लोक मिलेगा, तेरी करुणा का उपहार, रहने दो हे देव, अरे यह मेरा मिटने का अधिकार। किसकी पंक्तियां हैं? महादेवी वर्मा की पंक्तियां हैं। आपका ए विकल्प सही हो जाएगा, महादेवी वर्मा की पंक्तियां हैं। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, आज के बिछुड़े न जाने कब मिलेंगे, यह प्रसिद्ध गीत किसका है? आज के बिछुड़े न जाने कब मिलेंगे, नरेश शर्मा, रामेश्वर शुक्ल अंचल, नरेश मेहता, अज्ञेय, ये चार दिए गए हैं। आज के बिछुड़े न जाने कब मिलेंगे नरेंद्र शर्मा की रचना है, तो आपका ए विकल्प सही हो जाएगा, नरेंद्र शर्मा, ए विकल्प आपका सही हो जाएगा। इसी तरह से आपको अगली प्रश्नोत्तरी में मिलेंगे। आज के लिए इतना ही। तो आपको प्रश्नोत्तरी कैसे लगी? प्रश्नोत्तरी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों में वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके हमें बताएं कि आप प्रश्नोत्तरी में और किन विषयों पर प्रश्न अभ्यास चाहते हैं या अभ्यास पत्रक चाहते हैं, तो हम तुरंत ही आपको अभ्यास पत्रक देने का प्रयत्न करेंगे। इसी तरह से आज की प्रश्नोत्तरी का यही समापन करते हैं। जय हिंद, जय भारत।